हेलो दोस्तों, मैं हूं N I A B M S का स्टूडेंट और my youtube channel medicoadda पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जो AACCC ने उसने एक notice released kiya है थर्ड राउंड या mop-up round से related कि थर्ड राउंड या mop-up round में कौन-कौन से जो candidate है वो eligible है और कौन-कौन से जो candidate है वो in-eligible है। इसी बारे में जो है AACCC ने notice released kiya है। और बहुत सारे जो स्टूडेंट है उनके बीच में ये confusion है कि सर हमको फर्स्ट राउंड में सीट अलॉट हो गई थी लेकिन हमने उसको लिया नहीं, और सेकंड राउंड में हमने पार्टिसिपेट किया लेकिन सेकंड राउंड में हमें कोई सीट जो है वो अलॉट नहीं हुई, तो क्या हम भी थर्ड राउंड या mop-up round के लिए इनएलिजिबल हैं? तो इन्हीं जो डाउट है, इन्हीं confusion को दूर करने के लिए आज जो ये video है मैंने आपके लिए बनाया है। इसलिए दोस्तों video इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए video को बिल्कुल भी स्किप ना करें और video को एंड तक देखिए। ओके दोस्तों, तो video को स्टार्ट करते हैं बिना देर किए, video के एंड तक बने रहे।
हेलो दोस्तों, तो AACCC ने mop-up round यानी कि थर्ड राउंड से related एक notice released kiya था कि कौन से candidate जो हैं वो mop-up round में eligible है और कौन कौन से जो candidate है वो in-eligible है। ओके दोस्तों, और उस notice released करने की वजह से जो काफ़ी सारे स्टूडेंट है वो mop-up round से बाहर हो गए हैं। तो उन स्टूडेंट के बीच में एक confusion था कि सर हमको फर्स्ट राउंड में सीट अलॉट हो गई लेकिन हमने ज्वाइन नहीं किया और सेकेंड राउंड में पार्टिसिपेट किया लेकिन सेकेंड राउंड में हमें कोई सीट जो है वो अलॉट नहीं हुई, तो क्या हम भी जो mop-up round के लिए इनएलिजिबल हो चुके हैं क्या? तो इन्हीं डाउट को क्लियर करने के लिए आज मैंने जो है ये video बनाया है। ओके दोस्तों, तो video इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए video को बिल्कुल भी स्किप ना करें। ओके दोस्तों, जो उन्होंने notice released kiya है mop-up round से eligibility criteria के बारे में, उसमें कुछ अलग रूल्स बताए हैं, जबकि उन्होंने जो काउंसलिंग स्कीम थी उसमें mop-up round के कुछ अलग रूल्स बता रखे हैं। तो देखते हैं इन रूल्स को कि कौन से जो रूल्स है वो नोटिस में इन्होंने चेंज किए हैं। ओके दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पर इन्होंने बोल रखा है जो काउंसलिंग स्कीम थी इसमें कि candidate admit in round two और राउंड फर्स्ट, मतलब राउंड फर्स्ट और राउंड टू में जो है candidate एडमिट हो गए। एडमिट का मतलब जिन्होंने कॉलेज में एडमिशन ले लिया, जिन्होंने कॉलेज ज्वाइन कर ली। ओके दोस्तों, जबकि उन्होंने जो notice released kiya था उसमें इन्होंने कुछ अलग बोल रखा है। ओके दोस्तों, तो उसी रूल्स को देखते हैं कि जो इन्होंने notice released kiya है उसमें ये जो रूल्स है उन्होंने क्या बताया है। ओके दोस्तों, इसलिए video को एंड तक देखते रहे। तो दोस्तों ये जो नोटिस है इन्होंने रिलीज़ किया था एक एक दो हज़ार इक्कीस को। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर इन्होंने बता रखा है कि एलिजिबल candidate और in-eligible candidate, कौन कौन से जो candidate है वो एलिजिबल है और कौन कौन से जो candidate है वो in-eligible है। ओके दोस्तों, तो सबसे पहले देखते हैं एलिजिबल candidate। तो candidate who are register for the first time, जिसने फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन करेगा वो candidate यहाँ पर एलिजिबल है। और जिस candidate को राउंड वन और राउंड फर्स्ट में कोई सीट अलॉट नहीं, नहीं हुई वो भी candidate यहाँ पर एलिजिबल होगा।
और वो कैंडिडेट जो राउंड वन और राउंड टू में जिसको सीट अलॉट तो हो गई लेकिन वो जो है वो अपग्रेड कराना चाहते हैं तो उनको यहाँ पर प्रेस चॉइस फिलिंग करनी पड़ेगी। ओके दोस्तों, उनको नई दोबारा से जो है वो चॉइस फिल करनी पड़ेगी। ओके दोस्तों, तो ये ये तो है एलिजिबल कैंडिडेट। अब देखते हैं कि कौन कौन से जो कैंडिडेट है वो इनएलिजिबल है। तो यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट जो है वो दे रखा है कि candidate who have been allotted, मतलब जिसको फर्स्ट राउंड और सेकंड राउंड में सीट अलॉट हो गई है वो कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल नहीं है। ओके दोस्तों, दूसरा पॉइंट यहाँ पर दे रखा है candidate admit in round one, मतलब जिस कैंडिडेट जो कैंडिडेट राउंड वन में एडमिट हो गया, जिसको जिसने एडमिशन ले लिया लेकिन वहाँ पर वो फ्री एग्जिट ऑप्शन से एग्जिट हो गया, तो वो भी कैंडिडेट यहाँ पर इनएलिजिबल है। ओके दोस्तों, तीसरा पॉइंट यहाँ पर दे रखा है कि जिस कैंडिडेट ने राउंड वन और राउंड टू में एडमिशन ले लिया और उसने अपग्रेड किया लेकिन उसने कॉलेज ज्वाइन नहीं की, तो वो कैंडिडेट भी यहाँ पर इनएलिजिबल है। ओके दोस्तों, तो इन्होंने यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट देख सकते हो आप, जिस कैंडिडेट को राउंड वन और राउंड टू में सीट अलॉट हो गई वो कैंडिडेट यहाँ पर इनएलिजिबल बताया है। जबकि इन्होंने काउंसलिंग स्कीम में बोला था कि जो कैंडिडेट राउंड वन और राउंड टू में एडमिट हो गया वो कैंडिडेट mop-up round के लिए इनएलिजिबल है। तो अलॉटेड और एडमिट में बहुत डिफरेंस है। एडमिट का मतलब है आपने राउंड वन और राउंड टू में एडमिशन ले लिया, कॉलेज ज्वाइन कर ली, तो फिर आप mop-up round के लिए इनएलिजिबल हो। लेकिन आपको सीट अलॉट हुई है और आपने कॉलेज ज्वाइन नहीं की, फिर भी आप जो है यहाँ पर mop-up round के लिए इनएलिजिबल करा दिए गए हैं। ओके दोस्तों, तो इन्होंने जो कल नोटिस किया है, उस नोटिस रिलीज़ किया था उसमें इन्होंने यहाँ पर अलॉटेड बोला है, जबकि काउंसलिंग स्कीम में इन्होंने बोल रखा है एडमिट। और इस अलॉटेड की वजह से काफ़ी सारे जो स्टूडेंट है वो mop-up round से बाहर हो चुके हैं, क्योंकि जिसके अच्छे नंबर है उसको राउंड वन या राउंड टू में जो है वो सीट अलॉट हो चुकी होगी। ओके दोस्तों, और उसकी वजह से जो है अगर ऐसा हुआ तो जो काफ़ी सारे स्टूडेंट mop-up round से बाहर हो जाएंगे जिसके अच्छे नंबर है, और कम नंबर वाले ही जो mop-up round में पार्टिसिपेट करेंगे, तो इससे mop-up round की जो कट ऑफ है वो थोड़ी जो है वो कम जाने वाली है। और अगर ऐसा हुआ तो जो स्टेट काउंसलिंग जैसे राजस्थान यूपी की जो काउंसलिंग है उनकी जो कट ऑफ है वो हाई जाने वाली है, क्योंकि जिसके ज़्यादा मार्क्स है वो यहाँ पर mop-up round से बाहर हो चुका है और अब वो कहाँ पर पार्टिसिपेट करेगा, जो स्टेट काउंसलिंग है। तो स्टेट काउंसलिंग की जो कट ऑफ है वो थोड़ी हाई जाने वाली है। ओके दोस्तों, तो आप इस प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए आप एक काम कर सकते हो, जो इनकी ईमेल आईडी है उस पर आप जितने ज़्यादा कैंडिडेट ईमेल इनको करोगे तो इन पर अगर हो सकता है इन पर प्रेशर पड़े तो ये जो है इन रूल्स को चेंज कर दिए। ओके दोस्तों, तो आप ईमेल ईमेल करना इनको, सर आपने काउंसलिंग स्कीम में कुछ अलग रूल्स बताए हैं और जबकि आपने जो नोटिस रूल नोटिस रिलीज़ किया है उसमें आपने कुछ अलग रूल्स बताए हैं।
अगर इन पर प्रेशर पड़ा तो हो सकता है कि ये इन रूल्स को चेंज कर दे और अच्छा हो जाए कि ये रूल्स चेंज कर दिए तो। अगर ऐसा नहीं हुआ तो काफ़ी सारे जो स्टूडेंट है वो mop-up round से बाहर हो जाएंगे। ओके दोस्तों, तो I hope आप सबके जो डाउट्स हैं वो क्लियर हुए होंगे। अगर फिर भी क्लियर नहीं हुए तो आप मुझे जो है कमेंट करके पूछ सकते हैं, और आपको अगर इसकी इनकी ईमेल आईडी नहीं मिले तो आप मुझे कमेंट करके पूछ लेना, मैं आप इनकी जो है ईमेल आईडी आपको बता दूंगा। और आप इनको जितने ज़्यादा स्टूडेंट है जो इनको ईमेल करोगे तभी जाके ये जो रूल्स है वो चेंज कर सकते हैं, वरना ये ही रूल रहेंगे। ओके दोस्तों, तो आज के video में यहाँ तक ही। और यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इन बेल आइकन को प्रेस करें। ओके दोस्तों, तो thank you and good bye. मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नए अपडेट के साथ। जब तक ले बने रहे हमारे साथ।